भारत की जो मीटिंग्स होगी, ये देखना होगा कि आखिरकार बिलावल भुट्टो के साथ किस तरह के ग्रीटिंग्स एक्सचेंज होते हैं। हमारे s jaishankar जो विदेश मंत्री हैं और साथ ही साथ बिलावल भुट्टो जब आमने सामने आते हैं। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो है क्विन गैंग, जो कि चीन के विदेश मंत्री, उनके साथ बायलैटरल मीटिंग होने वाली है और उसमें बातचीत होगी बॉर्डर को लेकर। गोवा में चीन, पाकिस्तान, भारत और रूस के विदेश मंत्रियों की एक मंच पर आने की वजह से SCO Summit काफी चर्चा में आ गया है। बैठक में शामिल होने के लिए रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव भारत पहुंच चुके हैं। चीन के विदेश मंत्री थोड़ी देर में भारत पहुंचने वाले हैं। आज रात को भारतीय विदेश मंत्री s jaishankar सभी मेहमानों के लिए एक खास डिनर का भी आयोजन कर रहे हैं। SCO के सेक्रेटरी जनरल के साथ बायलैटरल मीटिंग इस वक्त हो चुकी है। ऑलमोस्ट विदेश मंत्री s jaishankar की उनकी बायलैटरल मीटिंग हो चुकी है जो सेक्रेटरी जनरल है उनके साथ। इसके अलावा उनकी आज चीन, रूस और उज्बेकिस्तान के विदेश मंत्रियों के साथ वन-टू-वन मीटिंग होगी और उसके बाद कल जो आप कह सकते हैं SCO का जो मेन इवेंट है वो सुबह शुरू हो जाएगा। विदेश मंत्रियों की मीटिंग शुरू होगी कल और उससे पहले एक वर्किंग लंच भी होना है। SCO के कार्यक्रम में कल शाम को पांच बजे तक लगातार मीटिंग्स का दौर चलता रहेगा। अलग अलग एजेंडाज पर चर्चा की जाएगी जिसमें कनेक्टिविटी यानी कि सभी देशों के बीच एक कनेक्टिविटी को लेकर बात होगी, चाहे वो आप लैंड की हम बात करते हैं, सी की बात करते हैं या एयर कनेक्टिविटी की बात करते हैं। लेकिन साथ ही एक जो होती है कि एक देश दूसरे देशों की जो संप्रभुता है उसको सम्मान करना भी इस डायलॉग में जरूर शामिल रहेगा, जिसमें बात उठेगी बॉर्डर्स की। हमारे साथ विजयलक्ष्मी जुड़ी हुई हैं। विजयलक्ष्मी, पाकिस्तान के बाद जो दूसरा सबसे अहम मीटिंग अगर होगा वो होगा चीन के विदेश मंत्री के साथ। वो भी इस वक्त ऐसे वक्त में हो रहा है, थोड़ी दिन पहले ही आप जानती हैं कि रक्षा मंत्री आए थे चीन के, उनके साथ बहुत हार्ड टॉक्स हुए थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की एक मैसेज क्लियर करके दिया गया था। एक बार फिर से विदेश मंत्री दोनों बैठेंगे, आमने सामने होंगे, एक बार फिर से एलएसी का मुद्दा उठेगा और उस वक्त उठेगा जिस वक्त इस वक्त तवांग में भारत के जो मिलिट्री फोर्सेज हैं वहां पर बिग गन्स के साथ एक्सरसाइज कर रहे हैं, बिल्कुल बॉर्डर के करीब। संकेत साफ है कि भारत मैसेज देना दे चुका है कि जब तक बॉर्डर पे हालात नहीं सुधरते हैं भारत और चीन के बीच वो ऊंचाई नहीं आ सकती रिश्तों में जो आनी चाहिए।
मल्टीनेशनल फोरम में क्या चर्चाएं होती है, ये ब्रॉडर एजेंडा तो जरूर सेट किए जाते हैं कि मीटिंग में क्या क्या चर्चा होगी, लेकिन जब जिस तरह से आपने बात की कि भारत और चीन के बीच में एलएसी पर जो ईस्टर्न लद्दाख में तनाव लगातार बना हुआ है, उसको लेकर के भारत और चीन के बीच में काफी सारे फ्रंट पर बातचीत
बीच में काफी सारे फ्रंट्स पर बातचीत जो है हुई, लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि स्थिति जो है वो तनावपूर्ण है। तो जब ऐसे में SCO फोरम पर आप बैठते हैं, जब तमाम विदेश मंत्री वहां पर मौजूद होते हैं, तो देखना होगा कि क्या इस विषय पर चर्चा होगी, क्योंकि जिस तरह से चीन का एक्सपेंशन है वो एक बड़ा एक्सपेंशनिस्ट जो उनकी नीति है उसको लेकर के बड़े कंसर्न्स रहते हैं और एलएसी पर जिस तरह का विवाद है वो जरूर एक कंसर्न का विषय भारत के लिए है। लेकिन मल्टीलेटरल फोरम्स में कई बार आप द्विपक्षीय चीजों से निकल करके मल्टीलेटरल चीजों की बातचीत करते हैं या जिस फोरम पर आप आए हैं उस फोरम के मेजर ब्रॉड पॉइंट्स क्या हैं उस पर बातचीत करते हैं। हालांकि अध्यक्षता क्योंकि इस साल भारत के पास है तो जाहिर तौर पर एजेंडा डिसाइड करने में भारत की एक अहम भूमिका होगी। लेकिन इस तरह के मल्टीलेटरल फोरम्स में तमाम चीजें जो है उन पर डिस्कशन होता है। तो जिस तरह से मैंने कहा कि टेररिज्म से लेकर के, क्योंकि रैट्स जो ऑर्गेनाइजेशन है SCO का, वो ऑलरेडी टेररिज्म के कंसर्न्स को कैसे सिक्योरिटी ब्लॉक के तौर पर अगर आप SCO को देखें तो कैसे चैलेंजेस कहां पर किस किस मुल्क को हैं और SCO को एज अ सिक्योरिटी ब्लॉक कैसे उन चैलेंजेस को SCO जो है वो ओवरकम कर सकता है, इन तमाम चीजों पर एक मल्टीलेटरल तरीके से इन तमाम बैठकों में चर्चा होती है। तो जरूर
लेकिन विजयलक्ष्मी, जब बायलैटरल टॉक्स होंगे चीन के विदेश मंत्री के साथ, तब एलएसी और जिसको हम कह रहे हैं कि जो हम लोग बात करें ट्रैंक्विलिटी, बॉर्डर में पीस एंड ट्रैंक्विलिटी की लोग बात होती है, उस पर तो जरूर चर्चा होगी, क्योंकि लगातार देख रहे हैं कि हर फोरम में भारत इस बात को उठा रहा है चीन के सामने।
बिल्कुल उम्मीद की जा रही है कि जो द्विपक्षीय वार्ताएं होंगी उसमें जरूर भारत की तरफ से ये तमाम चीजें जो हैं वो रखी जाएं या इन तमाम चीजों पर चर्चा की जाए, क्योंकि ये जो है भारत और चीन के रिश्तों की अगर हम बात करें ऑफ लेट अमित, तो ये एक इशू ऑफ कंसर्न है दोनों मुल्कों की तरफ से। हमने देखा है इसको लेकर के असहजता है और ये एक बड़ा मौका जरूर होगा जब हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर s jaishankar की
क्या आगे किसी रिजॉल्व करने के और यहाँ से बढ़ पाएंगे दोनों मुल्क, देखना होगा कि क्या अभी सिर्फ तमाम स्पेकुलेशन चल रही है, लेकिन जब एक बार बैठक हो जाएगी तो उम्मीद जरूर की जा रही है कि ये इश्यूज जो हैं, ये सेंसिटिव इश्यूज हैं दोनों ही मुल्कों के लिए, तो उम्मीद जरूर की जा रही है कि इश्यूज को जरूर चर्चा होगी।
जी।
डिफेंस मिनिस्टर मीट हुआ।
तो चर्चा जब होगी तब ये साफ बात साफ हो जाएगी कि आखिरकार किस तरह से भारत जिस तरह से हर एक फोरम पर अपनी बात सामने रख रहा है, खासतौर पर एलएसी को लेकर वो एक बार फिर से रखेगा। लेकिन दो घटनाएं भी आपका जानना जरूरी है जो इस वक्त SCO के ठीक समिट के दौरान हुई है। एक तो है कि जब चीन के विदेश मंत्री भारत आ रहे हैं, उससे पहले वो म्यांमार गए हैं, वहां पर उनकी जुंटा के साथ मुलाकात हुई है और आप जानते हैं कि किस तरह से चीन वहां पर अपना नेवल बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। दूसरी तरफ इसी वक्त भारत के रक्षा मंत्री मालदीव्स पहुंचे थे, जहां पर भारत के साथ बहुत सारे रक्षा समझौते हुए हैं इस वक्त मालदीव्स के साथ, जहां पर चीन एक बार फिर से अपना वर्चस्व बनाने की कोशिश कर रहा है। तो कुल मिलाकर भारत कोशिश कर रहा है कि चीन को हर एक जगह पर चेकमेट करने की, ताकि वो किसी भी तरह से भारत को घेर ना सके। SCO की बैठक में जिन मुद्दों पर भारत का खासतौर से फोकस रहने वाला है उस पर भी नजर डाल लीजिए। लद्दाख में एलएसी पर चीन से तनाव कम करना एक बहुत बड़ा अहम मुद्दा रहेगा। पाकिस्तान स्पॉन्सर आतंकवाद को कट करना, रूस और यूक्रेन में जारी युद्ध को लेकर भी बातचीत होगी जब वो सर्गेई लावरोव के साथ बैठेंगे। भारत लगातार कोशिश कर रहा है कि इस पूरे मुद्दे का हल यानी युद्ध का हल बातचीत से खत्म हो जाए। इसके अलावा SCO की बैठक में सदस्य देशों के रिश्तों को मजबूत करने पर भी बातचीत होगी। और साथ ही साथ आपको बता दें कि जुलाई में इसका अहम समिट होने जा रहा है, जिसमें माना जा रहा है कि जितने भी हेड ऑफ स्टेट्स हैं वो भारत आएंगे। विजयलक्ष्मी, जब बातचीत होगी तो एक रूस के साथ जो अहम मुद्दा रहने जा रहा है वो है एक तो है कि ट्रेड, लेकिन साथ ही साथ जो यूक्रेन के साथ जो अभी तक युद्ध जारी है उसको लेकर आपको क्या लग रहा है कि भारत का स्टैंड अब किस तरह से भारत कोशिश करेगा कि वो रूस के सामने रखे और ये मसला बातचीत के जरिए हल हो जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी हर एक फोरम से, ग्लोबल फोरम से इसको लेकर संकेत दे चुके हैं।
तो आपको यहाँ पर जी ट्वेंटी का आउटकम डॉक्यूमेंट की याद दिलाना चाहूंगी अमित, जहाँ पर भारत के कहने पर this is not an era of war जो है वो इंक्लूड किया गया था।
एरा ऑफ वॉर जो है वो इंक्लूड किया गया था जी ट्वेंटी के आउटकम में। तो भारत जो है, हालांकि कोशिश हमने देखा है पीछे भी हमारे प्रधानमंत्री ने भी जब भी बातचीत की या रशियन प्रेसिडेंट के साथ उनकी बातचीत हुई तो बार बार पीस की बात भारत ने कही है। भारत बार बार यही बात दोहरा रहा है कि ये जो एरा है ये युद्धों का एरा नहीं है, इसलिए दोनों देशों को शांतिपूर्ण तरीके से अपने मसलों को हल करने की कोशिश करनी चाहिए। और हर फोरम पर भारत ने ये मैसेज अपनी तरफ से, ये संदेश अपनी तरफ से दुनिया को देने की कोशिश की है और ये संदेश यूक्रेन और रूस को भी देने की कोशिश की है। ऐसे में क्योंकि आपने कहा अभी हाल ही में एक घटना जो हुई, जिस तरह से रूस ने आरोप लगाया कि उनके राष्ट्रपति को को मारने की कोशिश एक तरीके से यूक्रेन की तरफ से की गई, तो ये मसला जरूर हम उम्मीद कर रहे हैं कि कि इस तरह के ये जो मसले हैं इन तमाम चीजों को लेकर के भी डिस्कशन होगा और भारत साफ तौर पर।
बिल्कुल क्रेमलिन के ऊपर, हाँ, लेकिन हम उम्मीद ये शायद कर रहे हैं कि भारत जो कोशिश कर रहा है उसी तरह से और भी देश कोशिश करें, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी की और पुतिन की जो एक केमिस्ट्री है या दोनों के बीच एक जो बॉन्डिंग है, हो सकता है कि भारत अपनी इस बात को लगातार उठाता रहेगा। और उम्मीद हम ये कर रहे हैं कि जिस तरह की दोस्ती है इसके चलते ये पूरा का पूरा मसला बातचीत के जरिए हल हो जाए। लेकिन बहरहाल फोकस हमारा रहेगा चीन के साथ, आखिरकार क्या आउटकम होता है, और पाकिस्तान के साथ देखना होगा कि बिलावल भुट्टो आखिरकार क्या स्टेटमेंट देते हैं, क्योंकि जितनी बार भी वो किसी इस तरह के फोरम में गए हैं उन्होंने हमेशा कश्मीर को लेकर, आर्टिकल 370 को लेकर सवाल उठाया है। लेकिन बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो अंदरूनी पॉलिटिक्स है, क्या वो बिलावल भुट्टो को इजाजत देती है कि वो भारत के साथ दोस्ताना रिश्ते को आगे लेकर जाएं, क्योंकि वहां पर इलेक्शंस है और वहां पर आप जानते हैं कि भारत उनके इलेक्शन का एक बड़ा मुद्दा रहता है। फिलहाल वो वहां पर मंदी से झेल रहे हैं और वो वहां पर भुखमरी को झेल रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।